They'll be calling me royalty.
Dororo के एपिसोड।
Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं, पर वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमने एक और नया चैनल खोला जिसका नाम है मांगा वर्स। उस पर हम एक और नई Manhua को एक्सप्लेन कर रहे हैं जिसका नाम है थंडर god टेक्निक। अगर आपको वो देखनी है तो आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप देख सकते हो। एंड हाँ, हो सके तो उस चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलो कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो को। तो जैसे कि हमने प्रीवियस चैप्टर में देखा था, जोयुन जो होता है वो हेमिंग से हार जाता है और Luo Zhang बोलता है कि मैं बदला लूंगा भाई तुम्हारा, और वहाँ पे हुआ टियानमिंग भी आ जाता है। तो चैप्टर नंबर 36 की स्टार्टिंग होती है। हुआ टियानमिंग खड़ा होता है और Luo Zhang बोल रहा होता है कि अब मैं फाइनली देख सकता हूँ हुआ टियानमिंग की असली स्ट्रेंथ को। तो इंस्ट्रक्टर वैन बोल रहा होता है कि ये पुअर फैमिली में पैदा हुआ था, पर ये जो है ये छोटी उम्र में 18 साल की उम्र में पीक ऑफ स्काई रेलम में पहुंच गया था, और ऊपर से इसके पास जो है sword इंटेंट भी है और sword में इसकी मास्टरी बड़ी ज्यादा है। इसने सेलेस्टियल रेलम के डिसिपल्स को बड़ी बार बीट की है। इसका जो टैलेंट है वो बड़ा ज्यादा इनक्रेडिबल है और अमेजिंग है। अगर तुम्हारा मैच इसके खिलाफ होगा तो तुम्हें हार मान लेनी होगी, ठीक है। तो Luo Zhang हंसते हुए बोलता है ठीक है, हाँ मैं समझता हूँ। तो फिर हुआ टियानमिंग और एक और डिसिपल की फाइट स्टार्ट होती है। रेफरी बोलता है कि फाइट स्टार्ट करो। तो वो डिसिपल बोलता है मैं ज्यूगे जू हूँ और मैं ज्यूगे फैमिली का हूँ और पीक स्काई रेलम में हूँ, अपनी तलवार को निकालो हुआ टियानमिंग। तो वो टियान्यू पीक का होता है और तो हुआ टियानमिंग बोलता है कि तुम्हारे खिलाफ मुझे तलवार की कोई जरूरत नहीं है। तो ज्यूगे जू बोलता है कि अगर तुम अपनी तलवार को नहीं निकालना चाहते हो तो मैं तुम्हें जबरदस्ती निकलवाऊंगा तुमसे। फिर वो अटैक कर देता है हुआ टियानमिंग के खिलाफ, जिसका नाम होता है triple swords of absolute annihilation sure kill technique. और हुआ टियानमिंग की तरफ अपनी sword लेके आ रहा होता है। हुआ टियानमिंग उसे बड़ी आसानी से डोज कर लेता है और अपनी दो उंगलियों से उसकी तलवार को ऊपर की तरफ उड़ा देता है और उसके फोरहेड के ऊपर अपनी वो दो उंगलियां रख देता है। तो ज्यूगे जी बोल रहा होता है कि मैं सरेंडर करता हूँ और वहीं पे बैठ जाता है। ऐसे ये मैच खत्म हो जाता है विद इन सेकंड्स में। भाई स्वैग है भाई बंदे का। <laughs> तो फिर रेफरी बोलता है कि टियान यी पीक का हुआ टियानमिंग जीतता है यहीं पे ही। तो डिसिपल्स भी बड़े ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और बड़ी ज़्यादा शोर मच रहा होता है। तो जो डिसिपल्स होते हैं वो बड़े ज़्यादा चेयर करने लग पड़ते हैं और बोलते हैं कि ये बड़ा ज़्यादा कमाल की बात है, ये हर बार सभी लोगों को शो करता है कि जो पुअर पीपल होते हैं वो यूजलेस नहीं होते हैं और ये इतना ज़्यादा ग्रेट टैलेंट है, ये इतना ज़्यादा अमेजिंग है। तो जो रेफरी बोलता है वो बोलता है कि स्टार्टिंग के मैच यहीं पे एंड होते हैं, अब ग्रुप फाइट स्टार्ट होगी। ड्रिजल पीक का Luo Zhang versus how high peak का टियान यू. तो फिर Luo Zhang सोच रहा होता है कि ब्रदर टियानमिंग मैं सच्ची तुमसे फाइट करना चाहता हूँ। तो एक इंस्ट्रक्टर होता है वो बोल रहा होता है कि मुझे नहीं पता था कि ड्रिजल पीक इतनी जल्दी एलिमिनेट हो जाएगा कि अब सिर्फ Luo Zhang ही बचा हुआ है। तो इंस्ट्रक्टर वैन बोल रहा होता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत। तो फिर जो टियान यू होता है वो Luo Zhang को बोल रहा होता है कि मैं तीन मूव्स तुम्हें सिर्फ तीन मूव्स में हरा के बताऊंगा तुम जैसे कचरे को। Luo Zhang बोलता है कि तीन मूव्स, अगर तुम मुझे तीन मूव्स में नहीं हरा पाओगे तो क्या तुम सरेंडर कर दोगे? तो टियान यू बोलते है कि मुझे पता तुम मुझे गुस्सा चढ़ाना चाहते हो, मैं तुम्हें एक चॉइस देता हूँ, अगर तीन मूव्स के बाद तुम खड़े होगे तो मैं पक्का सरेंडर कर दूंगा। तो हुआ हाई पीक का जो इंस्ट्रक्टर होता है वो बोलता है कि हाँ हमारा हुआ हाई पीक जो है उसका स्ट्रॉन्गेस्ट डिसिपल है ये, और इसके पास ऐसा ही कॉन्फिडेंस है। तो लूजंग बोलता है हम ये देखेंगे अरेना में, अब बकवास मत करो। हुआ हाई बोलता है कि अपने वेपन को बाहर निकालो। लूजंग बोलता है वेपन मेरी फिस्ट ही मेरी वेपन है। टियानियू बोलते है कि ये मैटर नहीं करता कि तुम अपने वेपन को निकालोगे कि नहीं, मैं तुम्हें तीन मूव्स में हरा दूंगा। ये ग्रुप स्टेज की फाइट्स अभी से स्टार्ट हो गई हैं, तुम कब तक अपने जो हिडन ट्रम्प कार्ड को छुपा के रखोगे। फिर वो लूजंग की तरफ अटैक को यूज करता है जिसका नाम होता है विंड स्पीड्स पॉलीमराइजेशन। और उसका जो अटैक होता है उसकी वजह से लूजंग की तरफ बड़े ज्यादा चक्र आ रहे होते हैं। लूजंग बोल रहे होते हैं कि ये मूव ये तो जरा भी थ्रेट नहीं है मेरे लिए और मुझे तो इसके लिए कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। फिर लूजंग अपने स्पीड को इंक्रीज करने वाले क्रिस्टल को यूज करता है और उन सभी को बड़ी ज्यादा आसानी से डोज कर लेता है। पर जो वो चक्र होते हैं फिर भी वो लूजंग को घेर लेते हैं और टियानियू बोल रहा होता है कि मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम उन्हें डोज कर पाओगे, पर अब इनको डोज करके बताओ। वो सिंपली कंट्रोल कर रहा होता है उन सभी चक्र को। फिर वो दोबारा यूज करता है विंड स्पिरिट्स पॉलीमराइजेशन किल और जो सारे चक्र होते हैं वो लूजंग की तरफ आ रहे होते हैं। वो हंस रहा होता है पर लूजंग सिंपल पंच मारता है और वो सारे चक्र गायब हो जाते हैं। टियानियू भी हैरान हो जाता है और बोल रहा होता है कि इसकी फिस्ट इतनी ज्यादा हार्ड कैसे हो सकती है, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, इसकी फिस्ट स्ट्रॉन्ग नहीं होगी, इसने कोई ट्रिक यूज की है। फिर लूजंग बोलता है अब तुम्हारे दो मूव्स हो गए, अब इसका मतलब तुम्हारे पास सिर्फ एक मूव बचा हुआ है। तो इंस्ट्रक्टर वैन बड़ा ज्यादा खुश होकर बोलता है कि बड़ा अच्छा लूजंग, तुम कर सकते हो, इसे मार दो। तो बाकी डिस्पल्स भी बोल रहे होते कि इसके पास सिर्फ इसका लास्ट अटैक ही बचा हुआ है, अगर ये उससे कुछ नहीं कर पाएगा तो ये हार जाएगा। तो जो टियानियो होता है वो बोल रहा होता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे अपने ट्रम्प कार्ड को यूज करना पड़ेगा। फिर वो अपनी sword को ऊपर की तरफ उठाता है और अपना मूव यूज करता है जिसका नाम होता है मैड डीमन। तो उसका जो sword का ओरा होता है वो एक टोर्नेडो की तरह लूजेंग की तरफ आ रहा होता है। लूजेंग बोल रहा होता है पर इसमें तो बड़ा ज्यादा थोड़ा है ब्लेड इंटेंट। फिर लूजेंग अपने ब्लेड इंटेंट को यूज करता है और जो वो टोर्नेडो होता है उसके ब्लेड इंटेंट का वो टूट जाता है। टियानियो बड़े ज्यादा हैरान होकर सोच रहा होता है कि ये क्या चल रहा है। फिर लूजेंग बिल्कुल उसके सामने आके उसको पंच मारने लग पड़ता है। टियानियो बड़ी मुश्किल से उसे रोक लेता है। लूजेंग बोलता है कि तुम हार गए हो। टियानियो बोलता है मैं हार गया हूँ, तुम मजाक मत करो, मैं तुम्हें टेस्ट कराऊंगा अपनी असली स्ट्रेंथ का। लूजेंग बोलता है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम अपने वर्ड्स पे बैक जाओगे, तुमने बोला था कि तुम तीन मूव्स में मुझे हरा नहीं पाओगे तो तुम सरेंडर कर दोगे, अब क्या हुआ तुम्हें। तो बाकी डिस्पल्स भी बोल रहे होते हैं कि टियानियो तुम्हारे तीन मूव्स पहले हो गए हैं, अब तुम्हें सरेंडर कर देना चाहिए, अगर ये न्यूज बाहर चल गई ना तो तुम्हारे साथ बड़ा ज्यादा बुरा होगा, अब जल्दी से स्टेज से उतर जाओ। तो इंस्ट्रक्टर वैन भी बोल रहे होते दूसरे इंस्ट्रक्टर को कि देखो तुमने तीन मूव्स का सीन प्रॉमिस किया था ना, अब तुम जो बंदे वो अपने वर्ड्स से वापस जाओगे। तो टियानियू का जो इंस्ट्रक्टर होता है वो बोलता है कि टियानियू वो तीन मूव्स वाले प्रॉमिस को भूल जाओ, तुम्हें बस जीतना है, गिव अप मत करो इस मैच पे। फिर ड्रिजल पीक और हुआ हाई पीक के डिस्पल्स के बीच में ऐसे ही आर्ग्यू होने लग पड़ती है। ड्रिजल पीक के डिस्पल्स बोल रहे होते हैं तो अच्छा हुआ हाई पीक के नाम में इसलिए हुआ है, उनको अपने नाम चेंज करके हुआ लियान पीक रख देना चाहिए। हुआ लियान पीक का मतलब होता है शेमलेस। तो जो हुआ हाई पीक के डिस्पल्स होते हैं वो बोल रहे होते हैं कि तुम किसे शेमलेस बोल रहे हो, तुम हो शेमलेस, तुम जो ड्रिजल पीक हो वो हर बार लास्ट आता है, अब तुम्हारे पास हिम्मत कहाँ से आई ऐसे बोलने की। तो जो बाकी डिस्पल्स भी होते हैं वो बोल रहे होते हैं कि ये क्या चल रहा है। तो एक बोल रहा होता है कि इसने तो प्रॉमिस किया था तीन मूव्स का, अब क्या हो रहा है? तो जो रेफरी होता है वो बोलता है कि चुप रहो। टियान्यू Luo Zhang की तरफ अटैक करने लग पड़ता है और बोलता है कि मेरा इंस्ट्रक्टर सही है, ये ऑल पीक कंपटीशन है और ये बड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, छोटे से इनसिग्निफिकेंट प्रॉमिस की वजह से। Luo Zhang मेरे अटैक के लिए रेडी रहो। फिर Luo Zhang बोलता है इनसिग्निफिकेंट प्रॉमिस, तो अच्छा तुम्हारे जो आईज में प्रॉमिस हर बार बेकार होती है। Luo Zhang उस अटैक को डोज कर लेता है और बोलता है ये तुम्हारा फोर्थ मूव था। फिर टियान्यू बोलता है कि चुप रहो। फिर वो दोबारा Luo Zhang की तरफ अटैक करता है, पर Luo Zhang उसे भी डोज कर लेता है। Luo Zhang बोलता है ये तुम्हारा फिफ्थ था। फिर ऐसे sixth, twenty, fifty six, ninety eight and ninety nine ऐसे वन हंड्रेड अटैक्स पूरे हो जाते हैं, पर वो Luo Zhang को टच भी नहीं कर पा रहा होता है। Luo Zhang बोल रहा होता है कि मैंने तुम्हें हंड्रेड चांसेस दिए हैं पर तुमने अभी तक मुझे टच नहीं किया है, पर तुम्हें हराने के लिए मुझे सिर्फ एक अटैक चाहिए। फिर Luo Zhang उसे बड़ी जोर से पंच मारता है और वो पीछे जाके गिरता है और एक बैरियर टाइप क्रिएट किया होता है ताकि दूसरे फाइट्स में ना इंगेज हो पाए डिसिपल्स। तो वो बैरियर से टकराता है और नीचे गिर जाता है। Luo Zhang हंस रहा होता है और वो बोलता है कि मैं कंसीड करता हूँ, मैं टियान्यू कंसीड करता हूँ। तो फिर रेफरी बोलता है कि ड्रिजल पीक का Luo Zhang जीत जाता है यहीं पे ही। तो बाकी जो डिसिपल्स होते हैं ड्रिजल पीक के, वो बोल रहे होते हैं कि Luo Zhang तुम बड़े ज्यादा कूल हो, इन बदतमीज जैसे बंदों के लिए हमें उन्हें स्ट्रिक्ट लेसन ही देना पड़ेगा। हुआ टियानमिंग भी सोच रहा होता है कि ब्रदर Luo Zhang की स्ट्रेंथ जो है वो तो बड़ी ज्यादा जल्दी इंक्रीज हो रही है, मैं अपने और इसके मैच के बारे में वेट नहीं कर सकता और ज्यादा। फिर Luo Zhang बैठ जाता है और अपने मैच के लिए इंतजार कर रहा होता है। तो इंस्ट्रक्टर वैन एक डिसिपल को बोल रहा होता है कि इस ईयर का जो ऑल पीक कंपटीशन है इसमें तो बड़े ज्यादा सरप्राइजेस मिल रहे हैं, पर ये बड़ी ज्यादा बुरी बात है कि ड्रिजल पीक के डिसिपल्स हैं उनका रिकॉर्ड बड़ा ज्यादा खराब चला हुआ है। तो वो डिसिपल बोल रहा होता है हाँ Luo Zhang के अलावा और कोई विक्ट्रीज नहीं मिली है हमें और कोई भी क्वालिफाइड नहीं हुआ नेक्स्ट राउंड के लिए। तो फिर रेफरी बोलता है कि ड्रिजल पीक का Luo Zhang अगेंस्ट जियो जांग पीक का हेमिंग। इंस्ट्रक्टर वैन बोल रहा होता है कि ये इतना ज्यादा ठीक नहीं लग रहा है, अगर तो, अगर तुम फाइट नहीं कर पाओगे तो तुम सरेंडर कर देना, अपने आप को फोर्स मत करना और रिमेंबर करना कि क्या हुआ था जोयुन के साथ जब उसकी फाइट हुई थी हेमिंग के साथ। तो Luo Zhang बोलता है तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है भाई, Luo Zhang की आईज में ऐसा नजर है कि वो पेल देगा। हेमिंग बोल रहा होता है एक और ड्रिजल पीक का बच्चा, जोयुन तुम्हारा एस था, जोयुन सबसे पावरफुल था तुम में, पर उसे भी मैंने हरा दिया तुम सभी की आंखों के सामने, तुम्हें डर नहीं लग रहा? अगर तुम्हें डर लग रहा है तो तुम्हें यहीं पे अपनी फाइट को छोड़ के भाग जाना चाहिए। Luo Zhang बोलता भाग जाना चाहिए, मैं ये देखना चाहता हूँ कि तुम मुझे हरा सकते हो कि नहीं। हेमिंग बोलता तुम मेरे सामने एक छोटे से कीड़े हो, तुम क्या सोचते हो कि तुमने सिर्फ अपनी बॉडी रिफाइन की तो तुम बड़े ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो, तुम सिर्फ मैरो रिफाइनमेंट लेयर में और तुम सोचते हो कि मैरो रिफाइनमेंट लेयर टॉप की पावर होती है। फिर वो एक फ्लैग को Luo Zhang के सामने फेंक देता है, वो फ्लैग Luo Zhang के सामने लग जाता है। Luo Zhang आ रहा होता है हेमिंग की तरफ अटैक करने के लिए, पर हेमिंग अपने फ्लैग को एक्टिवेट कर देता है और बोलता है राइज, और वो फ्लैग होता है वो बहुत बड़ा हो जाता है और Luo Zhang के सामने आ जाता है। Luo Zhang उसे डोज करके साइड से निकलने की कोशिश करता है, पर वो फ्लैग Luo Zhang के सामने फिर से आ जाता है। Luo Zhang सोच रहा होता है कि मुझे बुरी फीलिंग आ रही है इस फ्लैग से। फिर Luo Zhang सोचता है कि ये क्या मैजिक है मैं इसको तोड़ने की कोशिश करता हूँ, फिर मैं देखना चाहता हूँ कि अगर मैं इसे तोड़ दूंगा तो फिर तुम क्या करोगे। Luo Zhang उसे पंच मारता पर उस फ्लैग को कुछ नहीं होता है। तो हेमिंग बोलता है ये जो फ्लैग है मेरा ये हाई टायर साउल वेपन है जिसका नाम है स्टार शिफ्टिंग फ्लैग, ये ऐसे डिस्ट्रॉय नहीं हो सकता। फिर Luo Zhang अपने एन्चेंटमेंट को तोड़ने वाले क्रिस्टल की पावर को यूज करके बोलता है कि तुम क्या सोचते हो मैं इसे डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता हूँ। फिर Luo Zhang उसे बड़ी जोर से पंच मारता है और वो फ्लैग टूट जाता है। हेमिंग बड़ा ज्यादा हैरान हो जाता है और सोच रहा होता है कि ये क्या हुआ अभी। वो फ्लैग टूट के नीचे गिर जाता है। हेमिंग बोलता तुमने मेरे फ्लैग को डिस्ट्रॉय कर दिया, मैं तुम्हें डिस्ट्रॉय कर दूंगा। फिर वो अपनी फॉर्मेशन को बनाने लग पड़ता है और अपने फ्लैग्स को सर्कुलर मोशन में घुमा रहा होता है अपने अराउंड। फिर वो Luo Zhang की तरफ भेज देता है उन्हें और बोलता है कि स्काई फायर फॉर्मेशन। Luo Zhang बीच में कैद हो जाता है उस फॉर्मेशन के। तो फिर हमें एक इंसान दिखाया जाता है जो कि होता है क्विन यून जोंग, जो कि सन इमोर्टल है और फॉर्मेशन मास्टर है। वो भी हैरान हो जाता है और सोच रहा होता है कि स्काई फायर फॉर्मेशन। वो बोल रहा होता है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि जियूजांग पीक का कोई inner disciple sky fire formation को लर्न कर पाएगा। ग्रैंडमा हुआ तुम इस टाइम तो पूरी तरह से प्रिपेयर होके आई हो। ग्रैंडमा हुआ बोलती है असेंडेड सन इमोर्टल तुम कुछ ज्यादा प्रेज कर रहे हो हमें। हेमिंग जो है उसके पास पक्का एबिलिटी है, अगर उसे आपकी पावर से कंपेयर करेंगे तो वो आपके सामने कुछ भी नहीं है और आप दोनों के बीच में जो फर्क है वो हेवन और अर्थ के जैसे है। तो सन इमोर्टल बोलता है वो अभी सिर्फ पीक स्काई रेलम में है, पर अभी से वो स्काई फायर फॉर्मेशन का यूज कर सकता है। अगर ये ऐसे ग्रो करता रहा तो मुझे डर है कि यूनजोंग जो होगा वो फ्यूचर में नंबर वन फॉर्मेशन मास्टर बनेगा। ग्रैंडमा हुआ ये सुन के खुश हो जाती है। हेमिंग बोल रहा होता है कि मैं स्काई फायर फॉर्मेशन को कोर डिसिपल्स के अगेंस्ट यूज करना चाहता था, पर अब ये तुम्हारे खिलाफ यूज कर रहा हूँ मैं। फिर वो हंसने लग पड़ता है, उस फॉर्मेशन को एक्टिवेट कर लेता है। एक ऑक्टागोनल फॉर्मेशन उसे कवर कर लेती है Luo Zhang को, जिसके ऊपर संस्कृत मंत्र लिखे होते हैं। सो गाइस चैप्टर नंबर 35 इतने ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, नहीं भी आई है फिर भी लाइक कर दो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी है, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।